BJP नेता गिरिराज सिंह ने साधा तेजस्वी पर निशाना, कहा खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। बिहार में एनडीए सरकार को मिली बहुमत के बाद एनडीए के नेताओं का मनोबल काफी बढ़ा हुआ है। ऐसे में केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के फायरब्रांड नेता गिरिराज सिंह ने बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजों को लेकर आरजेडी नेता tejasviyadav और कांग्रेस पर निशाना साधा है। गिरिराज सिंह ने कहा है कि खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे, वह कौन सी हेकड़ी लेकर दौड़ रहे थे जो सरकार बनाने की बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि तेजस्वी अपना पहला परफॉर्मेंस भी नहीं दोहरा पाए। आपको बता दें, पिछले विधानसभा चुनाव में राजद को 80 सीटें मिली थीं, जबकि अब की बार वे 75 सीटों तक ही सिमट गए।
मुझे लगता है गांव की कहावत है, कोई नई चीज नहीं है, खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। आज मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि कौन सा हैकड़ी वो लेकर के दौड़ रहे थे और सरकार बनाने की बात जो पिछले 80 सीटों को भी नहीं बचा पाए, न कांग्रेस बचा पाई अपनी सीटों को, नंबर को। कांग्रेस 70 सीटें पर लड़ी, ये भी लड़े, लेकिन सीटें मिल नहीं पाया। जनता ने नकार दी, इसको स्वीकारना चाहिए। दूसरे को तो कह रहे थे nitishkumar को कि थक गए हैं, थके हुए हैं, और वो कौन सा घृणा का बॉर्नवीटा पी लिया था, समाज में घृणा फैला रहे थे। काले बाल, गोरे बाल, भूरे बाल, बाबू साहेब सारे विशेषण का उपयोग कर लिए। जनता ने nitishkumar को नहीं, उन्हें थका दिया, जो औकात बता दी, 80 से 75 हो गए।
Special desk, tv1india।
Latest update और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।